दोस्तो आज में आपके लिए एक ऐसा नुस्खा लेकर आया हूँ जिसे वही लोग खा सकते हैं जो शादी शुदा है या फिर जिनकी गल्फ्रेंड है क्योंकि इस नुस्खे को खाने के बाद आपको इतनी गर्मी और ताकत मिलेगी कि आपको तुरंद पानी निकालना पड़ेगा जी हाँ दोस्तो अगर आपकी बीवी या प्रेमी का आपके पास नहीं हो तो इस नुस्खे का इस्तमाल ना करे तो ही अच्छा होगा तो आईए दोस्तो जानते हैं इस नुस्खे के बारे में दोस्तो सबसे पहले जानते हैं इस नुस्खे को खाते समय आपको किन किन चीजों का परेज रखना है या फिर किन लोगों को ये नुस्खा नहीं लेना चाहिए दोस्तो इस नुस्के को खाते समय आपको कोई गर्म चीज नहीं खानी है क्योंकि ये नुस्का ओल्टेडी बहुती गर्म होता है अगर आप स्मोकिंग करते हैं या फिर शराब पीते हैं तो आप ए आदत भी छोड़ने की कोशिश करें ज्यादा तला भूना खाना आपको नहीं खाना है आपको डेली कम से कम 30 मिनिट की एक्सराइज जरूर करनी है अगर आपको कोई गंबिर बीमारी है तो एक बार अपने डॉक्टर से परामर्ष जरूर कर ले अगर आप लंबे समय से कोई दवाई लेते आ रहे हैं तब भी आप एक बार अपने डॉक्टर से बात करें तो आईए दोस्तो जानते हैं इस नुस्खे के बारे में इसके लिए हमें चाहिए लॉंग और दूद नुस्खा बनाने की वीदी दोस्तो आपको 2 या 3 लॉंग डेली रात के समय पीस कर इनका पाउडर बनाना है और एक गिलास दूद को उबाल कर थंडा होने के पश्यात उस दूद में ये लॉंग का पाउडर डाल कर आपको पीना है ध्यान रहे कि आपको ये दूद सोने से पहले लेना है या अगर बीबी के साथ हम बिस्तर होना चाहते हैं तो आप संपर्क करने से आधे गंटे पहले इस दूद को पिकर संपर्क करें दोस्तो इस नुष्खे का 21 दिनों तक इस्तेमाल करने से ही आपकी सभी यौन समस्याये खत्म होने लगेगी तो दोस्तो इस उपाई को जरूर आजमाये और फाइदा उठाईए तो दोस्तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले